नमस्कार दोस्तों, आज संध्या मिश्रा के किचन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक नहीं किए हो तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जाकि जब भी कोई वीडियो ना तो आपके पास हमारा वीडियो हर समय पे मिलते जाए। यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं कि दो केजी की कटहर है, यहाँ पे कटहर की हमने अचार बनाने चल रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अचार बनाने के लिए हमने कटहर को ले लिए हैं। तो यहाँ पे मसाले जो हम लिए हैं उसको बता दे रहे हैं पहले। यहाँ पे हमारा सौ ग्राम धनिया है, पच्चीस ग्राम जीरा है। यहाँ पे देख रहे हैं दो चम्मच हमने कलौंजी लिए हैं और एक चम्मच हमने देख रहे हैं बड़े चम्मच से मरीच है। और यहाँ पे दोस्तों जैसे जवाइन लिए एक चम्मच, यहाँ पे सौंफ लिए हैं तीन चम्मच बड़े चम्मच से हैं, जैसे देखते हैं छोटे बड़े चम्मच होता है उससे लिए हैं। यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं कि गरम मसाला लिए हैं, दालचीनी है, बड़ी इलायची है, छोटी इलायची इसमें है। अब यहाँ पे नमक लिए हैं, यहाँ पे देख रहे हैं कि नमक हमने लेकर रख लिया है। यहाँ पे देख रहे हैं लाल मिर्ची पाउडर, यहाँ पे देख रहे हैं कश्मीरी पाउडर एक चम्मच कलर लाने के लिए जाके अचार का अच्छे से कलर आ जाए। यहाँ पे देख रहे हैं हल्दी पाउडर। इन सभी चीज़ों को हमने ले लिए हैं और हींग को यहाँ पे लिए हैं। तो हींग तो दोस्तों देखते हैं कोई भी चीज़ के अचार बनाने पे हींग ज़्यादा ज़रूरी रहता है डालने पे, जैसे कि हींग से खुशबू हमारे अचार की टेस्ट बढ़ जाता है। अब कटहल को हमने काट ले रहे हैं यहाँ पे। तो दोस्तों ये पहसुल से हम कटहल को काट लिए हैं। अब कटहल पे पहले हम तेल लगाएंगे। ये ताज़े कटहल जैसे देखते हैं रहता है तो दूध निकलने लगता है, लस्सी छोड़ने लगता है ज़्यादा। अब इसको हम इसी तरह से रगड़ लेंगे पहले, तो इसकी जैसे दूध गिरता है जो बंद हो जाएगा। अब इसको कटहल को हम काट ले रहे हैं अच्छे से। अब इसको काटने के बाद से इसको छिलके उतार लेंगे। यहाँ पे छिलके हम इसका उतार ले रहे हैं। अब इसको छोटे बड़े जैसे आप पीस काटते हो उस तरह से काट सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से देख रहे हैं पीस काट रहे हैं इसको। इसी तरह से सारे कटहल को हम काट लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं इसको भी हम छिलके इसी तरह से उतार ले रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं इसी तरह से हम इसको भी काट के इसको बड़े साइज भी काट के दिखा दे रहे हैं आपको। अब यहाँ पे देख रहे हैं हम थोड़े बड़े साइज में कटहल को काट रहे हैं। इसकी पतले पतले काट रहे हैं, ज़्यादा मोटे हम नहीं काट रहे हैं, जल्दी से हमारा अचार जो रहता है गल जाता है।
अब इस तरह से हमने काट लिए हैं। अब सारे हमने अचार को जैसे देख रहे हैं, कटहल को काट के रख लिए अब आग को जला ले रहे हैं। आग को जलाने के बाद दोस्तों जैसे देखते हैं कि उसको हल्के से हम भाप दे देंगे तो ये हमारा कटहल के जो अचार है बिगड़ता भी नहीं है, बहुत जल्दी गल भी जाता है। तो इस तरह से देख रहे हैं कि आग हमारा जल चुकी है। तो यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं कढ़ियों को हम रख दे रहे हैं यहाँ पे। कढ़ियों को रखने के बाद से इसमें हम छोटे कप से एक कप इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं एक लोटे पानी हम लिए हैं छोटे लोटे से, तो यहाँ पे आधे लोटे पानी हम डाल दिए, कप से एक कप पानी है। अब यहाँ पे देख रहे हैं जैसे कि एक हमने लिए हैं फारे जैसे बनाया जाता है, थाली हम लिए हैं छेद वाली, जाली वाली थाली है जो उसमें उन्हा दे रहे हैं, पट करके रख दे रहे हैं, जाकि हमारे नीचे से पानी थाली में ऊपर ना आवे। ऐसे पानी आपको डालना है कढ़ाई में कि जाके कढ़ाई में पानी पेनी में आपका रह जाए। अब उसके ऊपर से हम कटहल को रख दे रहे हैं। इसके ऊपर कटहल को हम इस तरह बिछा देंगे। तो दोस्तों इस तरह से जैसे हम भाप बस इसका आएगा ऊपर से तो हमारा ये जैसे कटहल जो है हल्की से उबाल हो जाएगा। अब इसी तरह से हम कटहल को इसको आरी आरी फैला दिए, अब इसको ढक देंगे। ढकने के बाद एक जैसे देख रहे हैं कोई भी भारी चीज़ इस पर आप रख दीजिए, हम इस पर लोढ़े जैसे देखते हैं सिलबट्टे पर का है, इसको रख दिए हैं। अब इसको रखने के बाद हम इसको चेक कर ले रहे हैं एक बार। अब इसका कलर दोस्तों देख रहे हैं बहुत अच्छा आ गया है। अब इसको हम थाली में निकाल ले रहे हैं। थाली में निकाल ले रहे हैं इसी तरह से सारे कटहल को। तो इस तरह से दोस्तों जैसे देखते हैं कि इस तरह बहुत जल्दी भाप में हो भी जाता है, हमारे जैसे पानी इसमें लगता भी नहीं है। अब दूसरा भी इसी तरह से ऊपर से फैला ले रहे हैं। और दोस्तों नीचे की पानी आप चेक कर लीजिएगा एक बार। इस तरह से हम इसमें थोड़ी सी पानी और नीचे डाल दिए थाली में। अब इसके बाद आपको दिखा दे रहे हैं कि कटहल हमारा कितने अच्छे से हो गए। दो तीन दिन में कटहल अच्छे से खाने लायक हो जाता है। तो दोस्तों देख रहे हैं कितनी अच्छे से हमारा उबाल हो गया है। इस तरह से बिगड़ता नहीं है अचार। इस तरह से आप करेंगे तो पानी में डायरेक्ट डाल के उबले करेंगे तो आपका अचार जो बिगड़ जाता है। अब सारे को हम भाप करने के बाद से इसमें मसाले को भून ले रहे हैं। हल्के हल्के मसाले को भूनेंगे। धनिया भुना गया तो इसमें देख रहे हैं जीरा भी डाल दिए। जीरा डालने के बाद से अब यहाँ पे देख रहे हैं कि हम सौंफ भी डाल दे रहे हैं। सौंफ डालने के बाद से इधर देख रहे हैं कि जैसे कि गरम मसाला जो लिए हैं इसको भी डाल दे रहे हैं।
गरम मसाला डालने के बाद से अब यहाँ पे देख रहे हैं कि आपके पास जैसे पैकेट की मसाला हो तो आप पैकेट के भी डाल सकते हैं। मसाला हमारा भुना गया है तो निकाल लिए। यहाँ पे देख रहे हैं छोटे छोटे टुकड़े में अदरक यहाँ पे लिए हैं। यहाँ पे अदरक के छिलके उतार कर रख लिए हैं। तो अब दोस्तों इसको हम कद्दूकस कर लेंगे तो अदरक की जो हमारा है पूरे अचार में अच्छे से भींग जाता है। तो इस तरह से इसको कद्दूकस करके हम चस ले रहे हैं। अब यहाँ पे इसमें डाल दिए। तो यहाँ पे दोस्तों आपके पास आम नहीं हो, इसमें आम की सवाई में तो आम मिल जाता है बहुत आसानी से। आम नहीं हो तो आप अमचूर पाउडर इसमें डाल सकते हैं और नहीं तो नींबू भी डाल सकते हैं इसमें। तीन चीज़ में से आपके पास जो हो उसको डाल सकते हैं अचार में आप। यहाँ पे आम को हम डाल रहे हैं, इसमें आम का सीज़न है तो आम को इसमें हम डाल दे रहे हैं। आम से जो रहता है हमारा अचार बहुत अच्छे से खट्टा भी इसमें हो जाते हैं, बहुत अच्छा से गल भी जाता है इसमें। इस तरह से आम को चस के हम डाल दे रहे हैं इसमें। डालने के बाद अब सिलबट्टे पे मसाले को हम पीस लेंगे। आप इसको मिक्सर में भी पीस सकते हैं, इसमें हम सिलबट्टे पे पीस ले रहे हैं इस तरह। इसमें हल्दी भी इसी तरह से हम पीस लेंगे। अब मसाला हमारा पिसा गया दोस्तों, तो इसमें जैसे देख रहे हैं कलौंजी को पहले हम डाल दे रहे हैं, इसको जवाइन मंगरेल भी बोला जाता है। तो आधे चम्मच हमारा जवाइन था, एक चम्मच मंगरेल था। तो मंगरेल को दोस्तों देखते हैं जैसे कि कलौंजी भी बोला जाता है शहर में। अब मसाले इसमें डालकर हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं कि दो चम्मच इसमें हम डालेंगे लाल मिर्चा पाउडर। अब इसमें कश्मीरी पाउडर डालेंगे। कश्मीरी पाउडर भी हम दो चम्मच डाले हैं। इसमें नमक हम चार पाँच चम्मच डालेंगे। अब हल्दी भी डाल दिए इसमें। हल्दी डालने के बाद से अब इसमें हींग डाल देंगे। हींग इसमें डालकर अब यहाँ पे देख रहे हैं, अब अच्छे से हम मिला लेंगे पहले। मसाले मिलाने के बाद से अब इसमें हम तेल डालेंगे। तेल को जो मसाला बचा था उसको भी हम इसमें डाल लिए। अब अच्छे से हम मिक्स कर ले रहे हैं इसमें। तो दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं जो सिरके बचा है, सिरका को हमने लिए हैं, गन्ने का सिरका है। आपके पास कोई सिरके हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। तो गन्ने के सिरके देखते हैं, गाँव में बहुत आसानी से मिल जाता है। तो यहाँ पे हमने गन्ने के सिरके इसमें डाल दिए हैं। अब इसको जैसे दोस्तों देखते हैं कि पूरे एक दिन हम पूरा इसमें धूप में दिखाएँगे इसको, और धूप में दिखाने के बाद से उसको कोई जार में हम इसको रख देंगे बंद करके। दोस्तों इस तरह से बिगड़ता नहीं है, बहुत अच्छा अचार हो जाता है हमारा खाने लायक तुरंत। अब इस तरह से हमने इसको मिला लिया अच्छा बहुत सुंदर अचार बनकर तैयार है दोस्तों, बहुत टेस्टी वाला। तो प्लीज़ आज की रेसिपी हमारा आपको अच्छा लगा दोस्तों तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। फिर नई रेसिपी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।